अड़्धा उपान एड़्धा बैठेला खराब लागे बैसी ने आम तो उपा थे ने उपा थे ही कहते हैं कोई मानसे नहीं तो जेवा अंदर आवे ने बदा ताडियों ना गडगडार थी वदा विले जो जेवा आवे त्यारे अपने तड़त अच जई जवान जई किसान जई जवान जई जवान जई जवान के नूर समाद के नूर समाद के नूर समाद जई जवान के नूर समाद के नूर समाद के नूर समाद आपने मद्ये चंद मिनिटों मा अपना अधरीने राहूल जी उपस्थित्थ वाना छे आपने नहरा बुलाविए जाय जवान जाय जवान आदरने राहूल जी आपने वच्चे पधारी चुक्या से वल्सार जिल्ला खेड़ुत समाज आपनो हार्दिक्स द्सु स्वागतम करे से आद्याने राहूल जीनू वलसाड जिला खेडुत समाज आपनू भाव भीनू स्वागत करेशे मानने असोख बाई गहलोट जी मानने भरत्सी बाई सोलंकी जी आपने वच्छ आदेर निया भारत ना और आपना सव ना लाडिला आदेर ने राहूल जी आपनी वच्छ बधा तुम आगे बढ़ो! राहुल जी तुम आगे बढ़ो! साथे! संती ती बेसी जाओ, संती रखो मित्रो अवे बदा पोदपोता ने जग्याए गोठवाई जे इशू प्लीज बदा पोदपोता ने जग्याए बेसी जाए अपनो कारेक्राम सिस्तबद अपन जे समय मोले ओछे यहां वधुमा वधु समय नो उप्योग करवानों छे मित्रो जे उभा छे ते बेसी जाए पची फोटा पाडवानी पूर्ती तक मलसे में तमारा वती एवी खात्री आपी थी क्या खेडूत अंदोलन ना लोको छे सिस्तनो बिल्कुल पेलू नहीं करे आपने नीचे बेसी जाए आपने बहुत जल्दी आवे आपनों सिधो कार्यक्रम शरू करिये छिए गुजरात खेडूत समाजनू गुजराती चलेगा या आपके लिए हिंदी भी कर सकता गुजरात खेडूत समाजनू ए सदभग्य छे कि आजे कॉंग्रेस पक्षना राष्ट्रिय उपाध्यक्ष मन्येश्री राहूल जी आपनी वच्चे आव्या छे अनेक चुंटनियों आवती और जती ओय छे कोई राष्ट्रिय उपाध्यक्षो कोई खेडूत संगठननी क्यारेई वाद संबलवा आवता नथी आजे गुजरात खेडूत समाजना बेनर तले गुजरात ना खेडूतोनी चेलला 22-25 वरसना सासन मा जे उपेक्षा अने दूर्दशा थेई छे एनी वितक कथा संबलवा माटे राहूल जी आपनी वच्चे छे एक कल्लाकनों समय छे आपनी पासे आपना जे कोई सवालों होई 40 मिनिटनों समय छे महत्तम सवालों आपने एमनी सामे मुकी शू अने एमने आपने सांबली शू एमने पन आपने केवानू असे ये आपने बराबर ध्यान्थी शान्तिपुर्वक सांबली शू राहूल जी में आपको मैं समय लेना नहीं चाहता क्योंकि 40 मिनिट ही है अपने पास राहूल जी को मैं माइक देने से पहले एक बात कहना चाहता हूँ राहूल जी गुजरात के किसान जुमलों की बाढ़ में डूबे हुए है उस जुमलों की बाढ़ से उनको कैसे हाथ पकड़ के बाहर निकाला जाए उसके बारे में और उनके दुखदर्द के बारे में हम आपके विचार शुरू में ही जनना चाहेंगे और बाद में भी आप अपनी बात रख सकते हैं धन्यवाद जैकिसार शिजावाद शिजावाद नमसकार मैंने सोचा कि आम त्वर से यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है यहां तोर से हम लंबे भाशन करके चले जाते हैं जो पॉलिटिशन होते हैं तो मैंने सोचा कि आज मैं आपकी बात सुन लूँ जो आपके दिल में है वो सुन लूँ कि अगर यहां Congress Party की सरकार आए तो हम आपके दिल में जो है उस पर काम करें और सरकार बने तो फिर आपको भी उसमें फाइदा मिले तो आप दिल खोल के बोलिए जो भी आप बोलना चाहते हैं सवाल पूछना है सवाल पूछ सकते हैं मगर अगर आप जो आपके दिल में उसको कहना चाहते हैं आप खुलके कहिए महिलाए भी आई है आपका भी मैं यहां स्वागत करता हूँ और शुरूवाद आपसे कर सकते हैं आप बोलेंगी कुछ आप बोलोगी माई के बोई या एक और माई के या अलो यहाँ मुझे दे दो इस पर तार है यहाँ Qundariya Ghamina, अमिके खेड़ु समझे अमारी 5 एकर जगा छे, तो आ बदी जो एस्प्रेस हाईवर में निकड़ी जई, तो अमेड़ी खेड़ुत मानस, रोजी रोटी करी ने खावारा मानस, आ जो निकड़ी जई, तो में कगई ने रही सकी जचे, चोक्राव बने अमारा गाई बेस बदू छे गरीब मनस अमुक व्यक्ति अमारी बाजू में एवा छे के नू गरे न थी खेती ए न थी ए बदा क्या गेई सके आपकी अभी तक जमीन गई है या आभी आपकी नहीं गई अभी जाने वाली है लड़की भी हे लड़की सावी करने की बबाकी है हम हमरे पास दस गई है पांच में से बक लाहा सबका है तो हम क्या करेगा, पाच एकर जमी निकल जाएगा, ज़ड भी निकल जाएगा, मेरी पास नरसरी टाइप का है, ओ ज़ड है, के जामू है, कमरक है, आबुसे, रकेसर है, ऐसा करके मेरी पास 400-500 ज़ड है, ओ कमरक का 16 जड है, केर है देशी के लाखाने के यह मेरी पास 6 है, 100 तो आइसा करके मैं हमारा घर चलाती हूं विज्ञस चलाती हूं मेरा मरद है वो खेतिच करता है तो हम कहां जाएंगे लेकिन जान देएंगे पर जमीन नहीं देएंगे हमको गोली मानेंगे तो हम ले लेंगे पर जमीन नहीं देने वाले हूं इतनी हमारी अपेक्सा है गरी म दूसरी को आप एकसा नहीं है यही मुद्दा जमीन का मुद्दा मैं तोड़ा आगे पीछे चल लेता हूं तो आपको सबको दिखाई दिए जाएगा तो यही मुद्दा उत्तर प्रदेश में बटा परसॉल में अंदोलन हुआ था वहां पर गोली चली थी वहां पर किसानों ने मुझे बुलाया था और यही बात उत्तर प्रदेश के किसानों ने भी कही और यही सवाल पूरे हिंदुस्तान में है किसानों के पास जमीन है जमीन से हमारी बेहन कह रही है कि इनकी जमीन में पेड़ हैं अलग-अलग चीज़ हैं मगर सच्चाई है कि 90 प्रतिशद किसानों की जमीन से उनका काम नहीं होता है मतलब उनकी आमदनी नहीं बनती है तो पहला सवाल है कि किसानों को सरकार की मदद की ضرورت है और वो सरकार की मदद उनका हक है पहली बात ये है दूसरी बात ये है कि जमीन की किमत बढ़ती जा रही है गुजरात में साड़े छे लाक एकर अक्वायर हुआ है और उस जमीन में से साठ प्रतिशन जमीन का प्रयोग ही नहीं किया गया वो भी जमीन आपको वापस नहीं मिली यह दूसरा सवाल है और तीसरा सवाल है कि अगर आपकी जमीन है और अगर आपसे यह ली जाए तो कौन से रूल्स रेगुलेशन में और कितने कॉम्पेंसेशन के साथ आपसे ली जाए बट्टा परसॉल के बाद यू पिए की सरकार एक नया कानून लाई थे पुरे हिंदुस्तान में हमने कानून में कहा दो तीन चीज़े कहीं अगर आप हिंदुस्तान के किसान से जमीन लेना चाहते हो तो पंचायत से पूछ कर किसान से पूछ कर ले सकते हो नहीं तो नहीं ले सकते हो पहली बात दूसरी बात झाल पीजेपी के लोग नाशनल लेवल पे इसके खिलाफ थे, मगर दबाव में आकर उन्होंने कर दिया। पीछे से कि इस कानून को रच कर दिया जाए। क्यूंकि उनके उपर बड़े उद्योग पतियों का बहुत दबाव था। हमने इस कानून को बदलने नहीं दिया। हम खड़े होगा हमने का नहीं होगा। फिर नरेंद्र मोदी जी ने नई तरकीव निकाली थे। उन्होंने अपने चीफ मिनिस्टर से और गुजरात के चीफ मिनिस्टर उसमें शामिल थे। उनसे कहा कि देखिए नैशनल लेवल पे हम नहीं कर पा रहे हैं इसको आप स्टेट लेवल पे निपट लीजिए। और जो कानून है हिंदुस्तान का उसको गुजरात में लागू नहीं किया जा रहा है। अगर आपका कानून, हिंदुस्तान का कानून लागू किया जाए तो यहाँ पे आपसे बिना पूछे, बिना पंचायत के एक एकर जमीन नहीं ली जा सकती है और अगर ली जाए, तो फिर कम से कम चार गुना मार्केट रेट से जाधा कॉंपेंसेशन मिलना चाहिए मैं आपको अपना पर्सनल एक्ष्पिरियंस बताता हूँ किसान जैसे हमारी बहन ने कहा, जमीन किसान की मा होती है किसान खुशी से अपनी जमीन को देने के लिए त्यार है अगर वो नैशनल इंपोर्टन्स का कोई प्रोजेक्ट हो मगर किसान ये नहीं चाहता कि हमारी जमीन किसी बड़े उद्योग पती को मुफ्ट में दी जाए किसी कारण के लिए नहीं दी जाए तो ये सवाल ये है अगर आर्मी को जमीन चाहिए सेना को जमीन चाहिए कोई नैशनल इंपोर्टन्स का प्रोजेक्ट हो तो मुझे नहीं लगता हिंदुस्तान में एक किसान गएगा मैं नहीं देने को त्यार है सवाल ये है कि किसान की जमीन गुजरात के 5-10 उद्योगपतियों को क्यूं दी जा रही है और वो भी मुफ्त में क्यूं दी जा रही है ये सवाल है और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कि अगर यहां कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी तो जो हमारा नैशनल कानून है वो यहां पर लागू होगा और अगर आप से और अगर आप से जमीन लेनी है तो आप से पूछ कर ली जाएगी और अगर ली जाएगी तो आपको सही कॉंपनसेशन मिलेगा मेरा पर्सनल पर्सनल एक्सपिरियंस है उत्तर प्रदेश में मेरे पास किसान आये, मुझे धन्यवाद किया, हमने खुशी से अपनी जमीन दिये, क्योंकि हमें सही मुआज़ा मिला है, सही कॉम्पेंसेशन मिला है। देखिए, हमारे प्रदान्मंति प्रश्टाचार की बात करते हैं। HAINDुस्तान में सबसे बड़ा प्रश्टाचार, किसानों से जमीन छीनने का प्रश्टाचार है, इससे बड़ा प्रश्टाचार ही नहीं। जो आपकी जमीन है उसका दाम आपको नहीं मिलता है आपसे चीन ली जाती है और किसी और को दी जाती है ये चोरी है और कुछ नहीं है ये चोरी है और सबसे बड़ा ब्रष्टचार जमीन के मामले में होता है और वही प्रधान मंत्री जो ब्रष्टचार की बात करते हैं वही प्रधान मंत्री जब समय आया था जब जमीनी अधिकरन बिल को समर्तन देने का समय आया था वही प्रधान मंत्री ने उस बिल को रद करने की कुश यह सचाई है, इसको कोई बदल नहीं सकता है, तो मैं यहां आपको मेसेज देना चाहता हूँ, कोंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, किसानों से जमीन ली जाएगी तो उनसे पूछ कर ली जाएगी, और अगर ली जाएगी, तो सही कॉम्पनसेशन दे कर ली जाएगी, और में एम्दवाद डिस्टिक्ट तोले राश्याया हूँ, हमारे यहां गुजरात सरकार ने गुजरात पेश्यल इन्वेस्टमेंट रिजियन बनाया है, यसा यार गुजरात नाम ने बताया है, मेरा नाम है पज्ञुमन चे चुड़ाश्मा, में उदर हमारा प्रदेश है भा बताओ समीति का में प्रेशिडेंट हूँ, माननी सनत में आता के आगेवानी में हमने अंदुरान किया थे, वो सर्यक्ट में ऐसा प्रावजान है कि गवर्मेंट एक को नोटिफिकेशन करता है और सारे के सारे एरिया सर बन जाता है, फिर कोई ख्यरूत को इंडिविडियल कोई नोटिफिकेशन की नहीं है, गैजेट में नोटिफिकेशन हो जाता है, हमारे दॉलेरा में नवसो स्क्वेर चॉरस किलो मिटर में उचने दोजार ग्यारा में यह सर्थ नोटिफिकेशन थे तरफ बन जाता है, बताने के जरूरत यह नहीं है, गैजेट में लिख देत कंपथ में पड़िक यूटी परकाद के लिए ले दाते। पताश तका जो बाके बती है किसान को वापस करता यह लेकिन हमारा प्रदेश में क्या है वह अच्छी जमिन हैं जाके किसान कईती करता है उसमें उसमें उसके वापस नहीं इंक्रता है जो समुध्रकी नारा है जो वेस्ट लेन है जिसमें उस हो नहीं सकता है कि वहां वो पचास टका देता है जो आपने बोला 2013 का एक उसका कोई अमल ही नहीं होता है जो 2003 वो एक्ठ है 2009 का वेसायर है वो सेंट्रल गवर्मेंट का एक्ठ है 2013 का वो सूपरियर है लेकिन हमने हम तो दस साल से लड़ते हैं उसके सामने साप से भी मिले थे सनत में आता जब तक थे हम लड़ते थे अम एक गुजिराज गवर्मेंट ने जो 940 किलोमेटर है एक लाग की आबादी है तेविश गाउं है सारा तालू का है ज्वालेरा तालू का सारा सर बन गिया है उसके सर 500 मिटर दूर है सारा का सारा एरिया खंबात का समुझ रहे है उसका शीयर जेड में आता है तो सब मानों के एन्वार्मेंटल का जो जो भी रूल से अभी सुप्रिम कॉर्ट का और सरकर उस सब का बंग हो रहा है लेकिन हमने किसी भी मिनिस्टर ने अभी तक दस साल जे बाल कोई हमें पुस्ता भी नहीं साब को मिला था उसने का अमरी पार्टी तो आपको सपोर्ट करेंगे लेकिन गवर्मेंट है जो वो सुनने वाल है वो कह चाहिए हमको ये एक है दोजार स्वार्ट तो हमें इतना चाहते है आपको राहुल गाईजी से आपके चरप जे हमारा किसान होगे ये यसा नहीं है कि ये घुलेरा मेरी सर है दूसरा बाई सर आपके पास बहुत उमिद रखते हैं और उमिद के साथ आया है कि आपकी गवर्मेंट आये तो सबसे पहला ये जो सर एक्ट से वो गुजरत के काईजा में से रज होना चाहिए लोग किसान लोग से शॉट में वो है इसी एक्ट में 50 प्रतिशत तक जमीन बिना किसी मुवावजे किसान से चीनी जाती है जो रिमेनिंग 50% लेंड है वो कहीं और लोकेशन पर दी जाती है जिससे कि वो एक्रिकल्चर कंटीनियू नहीं कर सकता पंचायत के जो कॉंस्टिटिशन ने दिये ह यह राइट से उसका वायोलेशन होता है क्योंकि पंचायत का कहीं कुछ नहीं चलता उसको कोई पूछता नहीं है तो यह दो तिन अहम बाते इस एक्ट में यह जो स्पेशली गुजरात में ही है एक छोटा और एक्ट है जो मैं ब्रीफली बताना चाहता हूँ आपके समाई की सिमा को ध्यांग में रखते हुए गुजरात में ड्रैनेज और इरिगेशन एक्ट 2013 में बना है जिसमें अगर नहर की डेफिनेशन बहुत बढ़ी कर दी जहां से बारिश का पानी गुजरे वो नहर है अगर वहां से कोई पास होता है बिना पर्मिशन जलावन लकडी ले के जाता है तो 6 महीने तक की सजा और 10,000 रुपिया तक का पैनल्टी हो सकता है बिना पर्मिशन अपनी जमीन में आप कुवा भी नहीं बना सकते कैनल ओफिसर से पर्मिशन लेना पड़ता है ये भी एक्ट गुजरात में है तो ये जो कानून है एंटी फर्मर उसके बारे म किसानों की आप लोगों से काफी उम्मिद है तिसरा अहम मुद्दा है जो इरिगेशन योजनाय गुजरात में बनी है वो सब का पानी इंड़स्ट्रीज को डाइवर्ट किया जा रहा है नर्मदा में 0.20 मिलियन एकर फीट जो ट्रिब्यूनल ने एलोट किया था उससे कही कहीं ज्यादा पानी इंड़स्ट्रीज को जा रहा है और उसको इवापोरेशन का रेट 50 प्रतिशत बता रहे हैं तो यह अहम बाते हैं यहां का जो बहुत इंपोर्टन सेक्टर है को अपरेटिव उसको इंकम टेक्स भी मार रहा है जी एश्टी भी मार रहा है दी मोनेटा इसमें खिसानों से कोई बातचीत नहीं की गई कोई मतलब डिसकेशन नहीं होता है यह एक मिनट इस लॉग के तहट रिजिलन डेवलोप्मेंट ऑथोरिटी बनती है वो कलेक्टर से भी उपर मानी जाती है कलेक्टर का लॉग भी वहाँ चलता नहीं है और मिनिमम 10,000 हेक्टर होगा तभी स्पेशल इन्वेस्टमेंट रिजन बनेगा गुजरात में ऐसे 17 स्पेशल इन्वेस्टमेंट रिजन इन्होंने स्पेसिफाई कर रखे हैं दहेज में जो PCPIR है वो 43,000 हेक्टर में है सांतलपूर में 14,000 में चालू हो गया है मांदल बेचराजी मे लोगों ने एजीटेंशन करके वहाँ कैंसल करवाया हजीरा में हजीरा के फार्मर्स ने दो बार एजीटेशन करके एक बार 19,000 का एक बार 24,000 का कैंसल करवाया उसमें कोई रूल नहीं चलता है और उसमें टाउन प्लानिंग अर्बन डेवलेटमेंट अक्ट जो गुजरा कि आमदली कैसे बढ़ेगी हम एफ़पी से उपर देते हैं तो हम टैक्सेबल हो जाते हैं हमारा जेनरल जो हमारा सिस्टम है कॉंग्रेस पार्टी का चुनाओं से पहले हम अलग-अलग जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे बात करेंगे किसानों से शोटे वियापारियों से दुकानदारों से सबसे बात करेंगे और जो आपके जो मांगे हैं उनको हम अच्छी तरह सुनकर मैनिफेस्टों में डालेंगे हमारा मैनिफेस्टों आपसे बातचीत करके बनेगा और उस manifesto में हमारी कोशिश होगी कि जो आपकी मुश्किलें है वो सब उस manifesto में वो आवाज पहुँचे ये process सोलंकी जी से मैंने कह रख़ा है कि ये process अब हम चालू करें इसमें 10-15-20 दिन लगेंगे मगर चुनाव से पहले हम आपको बता देंगे कि Congress Party का manifesto गुजरात के लिए क्या करने वाला है और एक बार वो manifesto में गुज गया फिर गुजरात में जो भी चीफ मिनिस्टर होगा उसको उसे लागू करना ही पड़ेगा और कोई choice नहीं मैं आप सबका रहूल जी एक छोटी छोटा सा सवाल है गुजरात में जो लेंड सर्वे हुआ पूरे गुजरात के किसानों का वो बहुत उसमें गलत measurement दिये गए हैं जिसकी 10 विगा थी उसकी 1 विगा हो गई 2 विगा थी उसकी 5 विगा सर्वे जो हुआ उसमें बहुत बड करीब इश्यू है पुजरात की पंचायतों की